uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पेपर लीक मामले को लेकर कांग्रेस पार्टी हमलावर है, जिसको लेकर अब कांग्रेस ने सवाल खड़े करते हुए KSSSC paper leak मामले की जांच हाईकोर्ट के सिटिंग जज से करने की मांग की है। तो वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा का कहना है कि सिटिंग जज अगर मामले की करती है तो किसी भी प्रकार से जांच में दबाव की स्थिति न बने।
लेकिन दुर्भाग्य से 2017 से आज तक वो
साथ ही उन्होंने 2016 के प्रकरण पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि इस पूरे मामले की भी जांच होनी चाहिए।
UKSSSC में अब और भी भर्तियों में बड़े घोटाले के मामले सामने आए हैं। कांग्रेस का क्या स्टैंड इस पूरे मामले में?
हम चाहते हैं कि इसमें हाईकोर्ट के सिटिंग जज से जांच हो, ताकि किसी सरकार का कोई दबाव ना हो और कोई ऐसी एजेंसी ना आ जाए जिस पे सरकारी नियंत्रण दूसरे तरीके हो। जज के द्वारा अगर किसी सिटिंग जज से अगर ये जांच होगी तो दूध का दूध पानी का पानी होगा। और हम चाहते हैं कि जो 2016 में भी एक प्रकरण उठा था, जब हमारे जो चयन आयोग था उसके दो मेंबर्स ने इस्तीफा दिया था अध्यक्ष पर आरोप लगाते हुए कि भर्ती में घोटाला हुआ है, और उसमें तात्कालिक संसदीय कार्य मंत्री प्रकाश पंत जी ने हाउस में ये कहा था कि हम मानते हैं, सरकार मानती है कि कॉपीज़ के साथ टैम्परिंग हुई है और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई होगी, लेकिन दुर्भाग्य से 2017 से आज तक वो उनकी मृत्यु के बाद उसमें कोई कार्रवाई नहीं हो पाई है। वहाँ से जांच होनी चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो सके, क्योंकि जो हाकम सिंह पकड़ा गया है ये पहले भी फॉरेस्ट भर्ती घोटाले में इसके ऊपर एफआईआर हुई थी और उसके बावजूद भी मंत्री, अधिकारी और भारतीय जनता पार्टी ने उससे संबंध बरकरार रखा। ये भी एक जांच का विषय होना चाहिए और तभी जाके हम बड़ी मछलियों को पकड़ सकते हैं।
आपको बता दें कि अभी तक भर्ती प्रक्रिया के इस पूरे मामले में एसटीएफ ने 21 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है और अभी भी लगातार एसटीएफ की जांच जारी है। punjab kesari टीवी के लिए Dehradun से आशीष नमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।